Assalamualaikum, welcome to cook with Ayesha. मैं हूं आयशा और आज आपके साथ share कर रही हूं Kanda vadi banane ki recipe. ये Kanda vadi बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनकर तैयार होती है, खाने में ये बहुत ही टेस्टी बनती है, बनाना बहुत ही आसान है। मेरी इस रेसिपी को फॉलो करके आप परफेक्ट Kanda vadi बनाकर तैयार कर सकते हो। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं।
Kanda vadi बनाने के लिए हमें पतली स्लाइसेस में प्याज को काट लेना है। प्याज को काटने के बाद हमें हाथों से प्याज को इस तरह खोल लेना है। हमने यहाँ पर 15 मीडियम साइज की प्याज का इस्तेमाल किया है। प्याज को इस तरह खोलने के बाद हमें इसमें मसाले ऐड करने हैं। मसालों में हमने लिया है दो बड़े चम्मच भरकर दरदरी कूटी हुई लाल मिर्च, दो बड़े चम्मच दरदरा कूटा हुआ साबुत धनिया, आधी चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर, आधी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक चम्मच हमने नमक लिया है। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। एक छोटी चम्मच अदरक लहसुन पेस्ट, एक चम्मच भरकर चाट मसाला पाउडर हमने डाला है। बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे दो मुट्ठी। इसके अंदर एक कप मेजरिंग का हमने बेसन ऐड किया है। एक चौथाई कप भरकर हमने यहाँ चावल का आटा डाला है। चावल का आटा डालने से हमारी Kanda vadi एकदम ही क्रिस्पी बनकर तैयार होगी। इन सब इंग्रेडिएंट को हमें पहले ड्राई ही मिक्स कर लेना है। अच्छे से सारे इंग्रेडिएंट को एक बार मिक्स कर ले। इसके बाद हमें पानी इसमें ऐड करना है।
दो चम्मच पानी हाथों में ऐड करेंगे और एक बार अच्छे से सब मिक्स करेंगे। फिर दो चम्मच पानी हाथों में ऐड करके अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। Kanda vadi का बैटर बनाने के लिए हमें चार से पाँच चम्मच पानी का इस्तेमाल करना है। ज़्यादा पानी इस्तेमाल नहीं होगा। प्याज के कांटेक्ट में नमक आने से प्याज भी अपना पानी रिलीज करेगी और हमें Kanda vadi का बैटर सख्त बनाकर तैयार करना है। आप वीडियो में देख सकते हो, बस इस कंसिस्टेंसी का हमें बैटर चाहिए। बैटर इस कंसिस्टेंसी का बन जाए। इस मिक्सचर में से एक नींबू जितना हमें मिक्सचर लेना है हाथों में। मीडियम फ्लेम पर, मीडियम टेम्परेचर पर हमने तेल गरम कर लिया है। गरम तेल में हमें इस तरह मीडियम साइज के Pakode ऐड करने हैं फ्राई करने के लिए। हमने एक बार कढ़ाई में जितने आए उतने Pakode ऐड करे हैं फ्राई करने के लिए। पकौड़ों को हमें यहाँ अंदर से पका लेना है, ऊपर से कलर नहीं देंगे क्योंकि हमें इसको आगे Kanda vadi का शेप देना है, इसलिए हमने यहाँ पर 70% तक पकौड़ों को पका लेना है। आप इस पॉइंट पर पकौड़ों को गोल्डन फ्राई करके भी सर्व कर सकती हो। हमने यहाँ पर इसको 70% तक पका लिया है। Pakode अंदर से परफेक्ट कुक है, ऊपर से हमें इसको कलर नहीं देना है।
पकौड़ों को यहाँ से निकाल लेंगे। पकौड़ों को हमने यहाँ पर से निकाल कर एक प्लेट लेनी है। प्लेट के ऊपर हमें एक Pakora रखना है। हमने यहाँ इस तरह एक छोटी सी कटोरी ली है। कटोरी की बैक साइड से हमें इसको हल्का हल्का इस तरह से प्रेस करना है।
इस तरह हम सारे ही पकौड़ों को Kanda vadi का शेप दे देंगे। अगर इस पॉइंट पर पकोड़े पूरे फ्राई हो गए तो Kanda vadi का शेप देते वक्त Kanda vadi हमारी टूट जाएगी। Kanda vadi को हमने शेप दे दिया है। हाई फ्लेम पर, हाई टेम्परेचर पर हमने तेल गरम कर लिया है। तेल में हम Kanda vadi ऐड कर देंगे। Kanda vadi को हमें बस हाई फ्लेम पर एक से दो मिनट तक पकाना है। इस तरह Kanda vadi पर गोल्डन कलर आ जाए तब हम यहाँ से इसको निकालेंगे और गर्मा-गर्म सर्व करेंगे। मैंने यहाँ पर इसको फ्राई की हुई हरी मिर्चों के साथ सर्व किया है।
इस रेसिपी को एक ट्राई जरूर दें। रेसिपी आपको बहुत ही पसंद आने वाली है। उम्मीद करती हूँ रेसिपी आपको पसंद आई होगी। ऐसी ही नई नई Recipes के लिए हमारे चैनल Cook with ayesha को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर दे, जिससे हमारी आने वाली रेसिपी की वीडियो आपसे मिस न हो। वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें।